हरे कृष्णा, राधे राधे, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर हार्धिक स्वागत है आज की इस वीडियो में आप रस्पान करने वाले हैं कार्तिक मास महात्मी के अध्याए 25 का साथ ही आप सुनेंगे काना जी और उनके भक्त के विश्वास की कहानी इससे पहले एक वीडियो में मैंने आप से प्रश्ण पूछा था जिसमें मैंने आपको पौनिमा के दिन आने वाले ब्रहमन का नाम और अगले जनम में वो पांडवों में कौन से भाई बने थे इसका प्रश्न पूछा था जिसका आप सभी ने बिल्कुल सही उत्तर दिया और इतने सारे कमेंट करके और कथा को लास्ट तक सुनने के लिए आप सभी का हर्दी का भार तो इससे पहले के अध्याय में आपने जाना था कि किसी भी मंदिर में ध्वजा रोपन करने से किस पुर्णी की प्राप्ती होती है जाने अन जाने में किया गया ध्वजा रोपन किस पुर्णी की प्राप्ती करा सकता है और अगर श्रद्धा पुर्वक धजा रोपन किया जाए यानि कि मंदिर में जंडी बांधी जाए तो उससे क्या पुर्णी मिलता है अगर आप इस बारे में जानना चाहते हो तो इससे पहले का अध्याय आप जरूर सुनेगा सारे कथाएं सुनकर महराज प्रथुने दिवर्शी नारत जिसे निवेदन किया की हे मुनिवर अब आप कृपा करके कार्तिक मास के व्रत के उद्यापन की विधी सुनाने की भी कृपा करें तब दिवर्शी नारत बोले ना अरायन ना अरायन हे राजन कार्तिक शुकल चतु पूरे घर में गाय की गोबर का चौका लगा कर तुलसी के ऊपर मंडब बनाएं, द्वारों पर मिट्टी के चार द्वारपाल इस्थापित करें, जिनका नाम पुर्णिशील, सुशील, जय और विजय रखें। फिर तुलसी के पास में ही सर्वतो भद्र चक्र बना कर उसके पास में ही पंच रत्न युक्त कलश इस्थापित करें। शोडशो उपचार पूजन करना चाहिए। उनका आशिरवात प्राप्त करें। यह सब कारे श्रद्धा पुर्वक करने से वरत का पूर्ण फल प्राप्त होता है। और अंत में विश्नु लोक की प्राप्ती होती है। जो भी व्यक्ति कार्तिक के इस वरत को कहता सुनता अत्वा देखता है। उसे भी इस वरत के चौथाई फल की प्राप्ती होती है। इस प्रकार उद्यापन का पूर्ण विधी विधान बतलाने के पश्चात श्री सूत जी महराज बोले कि हे रिश्यो अगर किसी में उद्यापन की सामर्थ ना हो तो कुछ ब्रहमणों को भोजन करा दे। ब्रहमण ना मिले तो गाए, पीपल या फिर वट वरिक्ष का ही पूजन कर ले। क्योंकि पीपल का वरिक्ष विष्णु भगवान का और वट वरिक्ष शिवजी का स्वरूप माना जाता है। इसी प्रकार पलाश ब्रह्मा जी का रूप माना जाता है। यह सुनकर रिशियो ने पूछा, हे सूत जी, ब्रह्मा, विश्नु और शिव जी वरिक्ष भाव को किस प्रकार प्राप्त हुए, ये भी बताने की करपा करें। तब शिरी सूत जी कहने लगे, हे रिशियो, किसी समय शिव पारवती एकांत में विराजमान थे, कि उस समय देवताओं द्वारा भेजे गए अगनी देव द्वारा उनके एकांत वास में विग्ण उपस्थित हुआ, इस पर पारवती जी ने क्रोधित होकर देवताओं को श पीपल और वट व्रिक्ष का पूजन होता है, तब रिशियो ने पूछा कि शनिवार को पीपल का पूजन होता है, मगर विवार को नहीं, इसका क्या कारण है, अब करपा करके हमें ये भी बतलाईए, रिशियो के प्रश्न को सुनकर शिरिसूत जी महराज कहने लगे कि हे रिशियो, समुद्र मन्थन के समय, 14 रतनों में से कौस्तुभ मनी और लक्ष्मी जी को प्राप्त करने के बाद, भगवान विश्नु लक्ष्मी जी से विवा करने को तत पर हुए, तब लक्ष्मी जी ने भगवान से कहा कि प्रभू, मेरी बड़ी बहन दरिद्रा अभी अ बिखरे होने के कारण वह बहुत ही कुरूपा थी, फिर भी भगवान की आग्या मान कर उद्दालक रिशी दरिद्रा को अपने आश्रम में ले आए, आश्रम में आकर दरिद्रा ने देखा कि वहां तो वेद पाठ और हवनादी हो रहा है, ये देखकर उसने मुनी से कहा, म मैं ऐसे स्थान में रहने की बजाए उस स्थान में रह सकती हूँ, जहां चोर, जुआरी और ब्रहमनों का अपमान करने वाले लोग रहती हूँ, दरिद्रा की यह बात सुनकर उद्दालक रिशी तो बहुत ही दुखी हुए और फिर उसे वहीं छोड़कर ये कहकर चले जहां तुम आराम से रह सको, रिशी के जाने के बाद कुछ देर तक तो दरिद्रा ने उनकी प्रतिक्षा की, जब काफी देर हो गई, रिशी वापस नहीं लोटे तो वह रोने और चिलाने लगी, तब लक्ष्मी जी ने भगवान से कहा कि हे भगवान, रिशी द्वारा त त्याग दिये जाने के कारण मेरी बहन दरिद्रा अत्य दुखी हो रही है, इसलिए आप जाकर पहले उसे शांत कीजिए, तब विश्नु भगवान, लक्ष्मी जी सहित वहां आकर कहने लगे कि हे दरिद्रे, तुम पीपल में निवास करो, पीपल हमारा ही अंशे है, जो क कोई कार्तिक की पूर्णिमा को पीपल का पूजन करेगा, वह हमें प्राप्त होगा, और उसकी यहां लक्ष्मी जी का वास होगा, जो शनिवार को सूत लपेट कर तुम्हारा पूजन करेगा, उसकी सभी मनोरत सिद्ध हो जाएंगे, परन्तु रविवार को जो भी तुम् पूरिक्ष को इस पर्ष नहीं करना चाहिए, सूत जी ने कहा कि जो भी इस कथा को पढ़ता है, अत्वा सुनता है, उसे बद्रिका अश्रम यात्रा का पुन्य फल प्राप्त होता है, ऐसा कहकर श्री सूत जी महराज को छड़ों के लिए मौन हो गए, और आज का ध्याय भ उतर नहीं दे पाई, मुझे शमा कीजेगा, करक चतुर्थी वरत कार्तिक मास की चतुर्थी वरत को कहते हैं, जो कि करवा चौत का वरत होता है, बहुत से जगह पर इसे करवा चौत के नाम से जाना जाता है, तो कुछ जगह पर इसे करक चतुर्थी के नाम से जाना जाता ह अगर आप इस कथा को सुन रहे हैं और आपके प्रशन का यदि आपको आंसर मिल गया हो तो प्लीज मुझे कमेट करके जरूर बताईएगा और कार्तिक की महिने में दीपदान कैसे करना जाहिए जिन लोगों ने भी कार्तिक मास महात्मी की कथाएं सुनी है आप सभी से भी अनुरोध है कि अगर आपके पास समय हो और आपकी श्रद्ध हो तो आप बैकुंठ चतुरदशी के दिन दीपदान करने से आपको पूरे साल में किये गए दीपदान का पुर्णिफल प्राप्थ हो जाता है कार्तिक का महिना बहुत पवित्र होता है ऐसे में सभी को इस दिन दीपदान अवश्य करना चाहिए इस दिन किये गए दीपदान से पित्रों को त्रप्ती मिल जाती है पितर बहुत प्रसंद होते हैं गर परिवार में खुशिया हों या दुखों वो सब पित्रों का ही आशिरवाद या पित्रों का ही श्राप होता है तो कार्ती के महिने में यदि आसपास गंगा जी में जाकर यतालाब नदी किनारे आप दीबदान नहीं कर सकते हैं तो आप घर पर ही गंगा जी का दीवतान कैसे कर सकते हैं, इसके लिए आप मारे चैनल पर अपलोडेट वीडियो जरूर देख लीजेगा, जिसमें आपको मैं खुद से पूजा विधी के माध्यम सिक करके दिखाऊंगी कि दीवतान कितनी बत्तियों का और कैसे किया जाता है अब सुने काना जी और उनके भक्त के अटूट विश्वास की कहानी, एक बार एक संत थे और वो भगवान कृष्णी के परमभक्त थे, भगवान की मानसिक पूजा किया करते थे, उन्होंने भगवान कृष्णी के साथ पिता और पुत्र जैसा संबंद बनाया हुआ था, वो इस प्रकार ऐसा विचार करके काना जी की पूजा करते थे कि काना जी मेरे बालक है और मैं उनका पिता हूँ, जैसा कि मैंने आपको एक बार बताया था कि हम काना जी की पूजा तो करते हैं, लेकिन मन में हमारे कुछ भाव जेरूर होते हैं, काना जी है ही ऐसे कि हर अपना अलग ही संबंद रखना चाहता है कोई उन्हें अपने बेटे के रूप में कोई उन्हें अपने पिता के रूप में कोई सखा के रूप में कोई पती के रूप में तो कोई उन्हें भगवान के रूप में और छोटे छोटे बच्चे तो उन्हें अपने बेस्ट फ्रे पर उड़ेल देते, कभी कहते, अरे कान्हा, मेरी दाड़ी छोड़ो, क्यों नोच रहे हो, और मन ही नुमन इस प्रकार से विचार करते कि कान्हा, उनकी दाड़ी नोच रहा है, और वो कान्हा को पक्रने के लिए उसके पीछे-पीछे भागते हर समय उनके मन में सिर्फ कानह ही कानह बसे रहते खाते, पीते, सोते, उठते, बैटते वो हर समय कानह से ही बात किया करते उनका तो जैसे एक-एक छण, उनकी एक-एक सांस सिर्फ कानह जी को ही समरपिती कानह जी की भक्ती में पूरे संसार को संत महाराज भूल गए हर समय बस कृष्ण की भक्ती में ही रमे रहते एक बार संत जी अपने सिश्यों से कहने लगे कि मैं कभी भी गंगर स्नान करने नहीं गया तो शिश्य कहते गुरु जी आप काशी में चले जाओ काशी नगरी में कहते हैं कि जो भी अपने अंतिम समय में जाकर वास करता है या जिनकी मृत्य काशी में जाकर होती है उनका उधार हो जाता है उन्हें सीधे बैकुंठ लोक की प्राप्ती हो जाती है जिनका अंतिम संसकार काशी में किया जाए, जिनका पिंडदान काशी में किया जाए उन्हें बार-बार इस भवसागर के बंधन में नहीं बंधना पड़ता उन्हें बार-बार जीवन-मरन के चक्कर में नहीं बंधना पड़ता उनकी मुक्ती हो जाती है तो जब शिश्यों ने कहा कि गुरु जी अब काशी में चले जाओ तो संत जी महराज जो कि अपने कानहा के प्रेम में उनके वातसल में इतना रमे हुए थे कि उन्हें लगता था कि मानो कानहा जी कह रहे हो कि पिता जी अभी तो मैं बहुत छोटा हूँ बाबा मुझे छोड़ कर इतनी दूर काशी में मत जाओ अब भला इतने छोटे बालक को घर पर अकेला छोड़ कर कोई पिता इतनी दूर काशी में स्नान करने के लिए कैसे जा सकते हैं बस यही सब कुछ संत महराज के साथ भी होता था बार बार वो निश्य करते लेकिन उनके कानाजी उने रोक लिया करते जबकि कानाजी तो उनको दिखाई भी नहीं देते थे कोई उनके कानाजी को देख नहीं सकता था लेकिन उनके मन का भाव इस प्रकार था कि मानो रोज एक बालक के रुप में काना जी बस उन्हीं के आसपास रहते हैं उन्हीं से बाते करते हैं अब धीरे धीरे समय बीता समय बीता तो संत जी और व्रद्ध हो गए कमजोर हो गए लेकिन उनका नटखट कनहिया वही सिर्फ साथ-ाट साल का बालक ही रहा संत जी की तो आई उबरती गई लेकिन काना जी को उन्होंने बड़ा नहीं होने दिया बस वो छोटे बालक की तरह उनसे प्रेम करते रहे अपना वासल उन पर लुटा आते रहे उनका वासल अभी भी काना जी के बाल रूप में ही था काना जी की पूजा लोग कई तरह से करते हैं उनके छोटे रूप की ही पूजा करते हैं लड़ू गोपाल जी को लोग घर में इसले रखते हैं कि काना जी पस कभी बड़े ना हो छोटे से बालक की रूप में उनकी घर में सदा विराज मान रहे तो कुछ ऐसी ही भक्ती संत महराज की भी थी काना जी में रमे रमे संत महराज जी एक तिन स्वर्ग सिधार गए आपने कई बार देखा होगा कि बहुत सारे भक्त ऐसे होते हैं जो मंदिर में, गुरुद्वारे में पूजा करने के लिए आते हैं माथा टेकते हैं और फिर कभी उठ नहीं पाते सदा के लिए सो जाते हैं सदा के लिए प्रभु के चर्णों में लीन हो जाते हैं उनके प्रांड छूट जाते हैं और ऐसा सुंदर अफसर और ऐसा पुर्णिदाई अफसर तो बहुत ही भागिशाली लोगों को मिलता है कहते हैं कि जिन्होंने अपने जीवन के सारी खुशियां देख ली हो सब कुछ देख लिया हो अगर उनकी मृत्यों एकादशी की तिथी को हो जाए तो उन्हें भी मोक्ष मिल जाता है उन्हें भी भगवान विश्णू के चर्णों में स्थान मिल जाता है तो जब संतजी महराज अपनी आयू पूरी करके स्वर्ग सिधार गए तो उनके शिश्ष जब उन्हें शम्शान ले जाने की तयारी करने लगे तो इतने में ही एक साथ आठ साल का सुंदर बालक गंगा जल का घड़ा लेकर वहां आया और कहने लगा कि मैं इन संत महराज का मानस पुत्र हूँ और इनका अंतिम संसकार तो मैं ही करूँगा अब हमारे हिंदु धर में तो ये माननेता है कि अगर किसी की मृत्ति हो जाए तो उनका येदी कोई पुत्र है तो पुत्र को ही अंतिम संसकार करना चाहे अगर पुत्र ना हो तो पुत्री भी अपने माता पिता का अंतिम संसकार कर सकती है तो जब बालक कहने लगा कि मैं इनका मानस पुत्र हूँ इनका अंतिम संसकार तो मैं ही करूँगा और मेरे बाबा की बहुत इच्छा थी कि मैं काशी जाकर गंगा इसनान करूँ लेकिन वो कभी जा नहीं पाई लेकिन अब मैं उनकी इस इच्छा को अवशी ही पूंड करूँगा इसलिए तो मैं साथ में गंगाजल का ये घड़ा लेकर आया हूँ बालक ने कहते ही संत महाराज के पार्थिव शरीर को गंगाजल से स्नान कराया संत जी के माथे पर तिलक लगा कर उनका अंतिम संसकार किया उस बालक में एक अद्बुत चमतकार सा था एक कशिस थी एक दिवित तेज था कि वह नन्ना सा बालक खुद ही ये सारे काम कर रहा था लेकिन कोई भी वहाँ उपस्तित भीड यहां तक कि संत महाराज के शिष्ष भी कोई कुछ बोल नहीं सके किसी ने कुछ पूछा ही नहीं अंतिम संसकार वितिवत हो गया इधर संत महाराज का अंतिम संसकार हुआ और उधर वह बालक जाने कहा अंतरध्यान हो गया उस बालक के जाने के पशा जब लोगों को कुछ सुधी आई तब लोगों के मन में एक विचार आया कि संत जी तो बाल ब्रह्मचारी थे उनका तो कोई पुत्र था ही नहीं और वो तो केवल भगवान कृष्ण को ही अपना मानस पुत्र मानते थे इसलिए कहीं ऐसा तो नहीं कि भगवान श्री कृष्ण ही स्वयम संत जी के पुत्र के रूप में आये थे और तब सबने ये विश्वास कर लिया कि हो ना हो काना जी ही संत महराज के मानस पुत्र बन कर ही यहाँ पर उनका अंतिम संसकार करने के लिए उपस्तित हुए थे कहते हैं कि अगर भक्ती सची हो तो काना जी किसी ना किसी रूप में आगर अपने भक्तों की इच्छा अवशी ही पून कर लेते हैं तो यह था आज का अध्याय और काना जी की कहानी उमीद करती हूँ हर बार की तरह आज भी आपको इक कहानी बहुत पसंद आई होगी अगर हो सके तो आप मेंसे जो लोग भी हमसे कार्थिक महीने में जुड़े वे हैं प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताएगा कि क्या आप सभी मार्कशी इस महीने में अब तक के रुके हुए भागवत कथा के अध्याय सुनना पसंद करेंगे उससे पहले आप हमारी चैनल पर अब तक अप्लोड़िट भागवत कथा के जितने भी अध्याय हैं वो डेली सुनना प्रारम कर लीजेगा ताकि फिर मार्कशी इस के महीने में हम सभी एक साथ मिलकर इन कथाओं को पढ़ और सुन सके